तो question का नाम है remove link list elements, तो इस link list में हमें कुछ notes या element को remove करना है, ये question lead code में आपको मिल जाएगा question number 203, problem statement देख लेते हैं, problem statement में आपके पास एक link list है, ठीक है, ये 1 हमारा head है, 1 का next 2 है, 2 का next 6 है, 6 का next 5 है, and 5 का next again 6 है, तो एक link list given है, और एक value given है, value is equal to 6 है, तो इसमें बोल रहे हैं, कि जिस भी node की value 6 है, उसको remove कर दो, ठीक है, तो result क्या होगा, ये 1 ऐसा ही रहेगा, ये head है, 1 का next 2 हो जाएगा, 2 का next इस बार 6 remove हो चुका है, तो 5 हो जाएगा, और 5 का next कुछ नहीं होगा, क्यूंकि second वाला 6 भी remove हो चुका है, तो आपको ये जो remove करने के बाद ये same link list का head को return करना है, बस ये है problem statement, अब आते हैं approach पे, तो एक बार link list को दुबारा यहाँ पर draw कर लेते हैं, 1 का next 2, 2 का next 6, 6 का next 5 ले लेते हैं, 5 का next again 6, और value given is equal to 6 है, तो जिस भी node की value 6 होगी, उसको remove करना है, ठीक है, तो सबसे पहले आपना एक current node ले लो है, ये same head को हमें return करना है, तो ये head pointer को मैं change नहीं करूँगा, मैं current pointer को head पे assign करूँगा, और हम ये current pointer को move करेंगे, तो basically मैं चाता हूँ कि traverse करते करते हम इन nodes को delete कर दे, ठीक है, delete क्या करना है, basically हमें links update करने है, ठीक है, जैसे कि अगर मैं आपको example दूँ, तो मुझे ये 2 का link उठा के 5 से जोड़ना है, तो मुझे ये 2 का link है, जो next ये cross कर देना है, और मुझे ये link update कर देना है, और इसमें म क्या approach हो सकती है, सबसे पहले हम head से start करेंगे, जो हमने एक और point लिया है current, और मैं current का next element है, वो check करूँगा, ठीक है, अभी मैं ये पहला node check नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे idea नहीं है कि पहला node कैसे check करेंगे, उसको बाद में check करेंगे, अभी हम पहले node पे बैठे अगर 6 है या नहीं है, ठीक है, तो ये current.next चेक करना है, और एक condition आपको code में लिखनी होगी, मैं यहाँ लिख देता हूँ, तो basically क्या है, while loop में जब आप traverse करो, तो आपको ये लिखना पड़ेगा, ये current.next है, ये null नहीं होना चाहिए, not equal to null, क्योंकि हम क्या कर रहे है, हम ये इस 2 को चेक कर रहे है, अगर ये 2 null होगा, तो हम obviously हम end पे आ चुके है, हमें रुख जाना है, ठीक है, तो ये current.next at least null नहीं होना चाहिए, तो अभी 2 को चेक करते है, तो ये 2, 6 के equal नहीं है, तो ये पहली condition, जब कोई भी node 6 के equal नहीं होगी, जो given value है, उसके equal नहीं होग तो हम अपने current को move कर देंगे, current को हम move कर रहे है, ठीक है, तो मेरा current ये 2 पे आ जाएगा, obviously मुझे current को थोड़ा सा आगे लेके जाना है, ताकि मैं, अब next element क्या है, current.next, मेरा है 6, अब मैं 6 चेक करूँगा, ठीक है, तो अब ये देखो, current.next 6 है, और हमारी given value भी 6 है, अब हमें 6 को delete करना है, तो मैं क्या करने वाला हूँ, यहां पर second case आ गया, second case में हम क्या करेंगे, current.next, मतलब जो 2 का next है, उसको update करेंगे, is equal to current.next.next, मतलब ये current.next वाला जो ये link था, मैं इसकी बात कर रहा हूँ, ये जो yellow में था है, इसको current.next का link बोलते हैं, तो इस link को मैंने बोला, current.next.next, तो इसका मतलब यहां से ये 2 से ये 5 की तरफ हमारा link बन गया है, तो ये 2 से 5 की तरफ link बन गया है, और इस case में ध्यान से देखना आप, मैंने current को move नहीं करा, क्यूं मैंने इस current को move नहीं करा? current अभी भी 2 पे है बस मैंने link अपडेट करा है क्यों क्योंकि मुझे current का next चेक करना है जो कि 5 है अगर मैं इसको move कर देता तो मैं 5 तक कैसे पहुचूंगा अभी भी मुझे पता है कि 2 के next में जो भी हमने note को add करा है जो कि हमने 5 को add करा है हमें अगली iteration में उसे भी चेक करना है ठीक है तो इस बार हमने current को move नहीं करा बस link को update करा तो दो condition होगी अगर अगला element 6 के equal नहीं है तो current को move कर दो और अगला element अगर 6 के equal है तब आप links को update करो और current को वहीं रखो ठीक है तो अब अगला हम क्या चेक करेंगे current.next क्या है current.next 5 है और जैसे मैंने आपको बताया कि अगर ये 6 के equal नहीं है तो आपको current को move कर देना है तो इस बार हमारा current या 5 पे आ गया ठीक है अगली iteration में क्या करेंगे current.next हमारा 6 है ठीक है तो हम इस वाले लिंक को break करेंगे ठीक है ये लिंक break हो जाएगा और इस 5 को हम यहाँ नल पे attach कर देते हैं ठीक है तो यही code run होगा कि current.next is equal to current.next dot next तो 5 हमारा नल पे आ जाएगा तो अब इसका वे ड्रॉ कर लेता हूँ कि link list finally क्या होगी 1 1 से 2 5 कर दिया और 5 से हमने link update करके नल कर दिया ठीक है इसमे एक edge case handle कर लेते हैं कि हमने पहले discuss किया था यह starting वाले 1 को तो हमने check नहीं करा इसको कैसे check करोगे अगर यही 6 हो एक example ले लेते हैं सबसे पहला element 6 है फिर 1 है फिर 2 है अब आपको इस पहला element remove करना है क्योंकि हमारी value जो given है वो 6 है तो एक काम करते हैं algorithm same रहने देते हैं इसके आगे एक dummy node attach कर देते हैं ठीक है इसको dummy नाम दे देते है और यहाँ से start कर लेते हैं है ना तो इसको check करने की जरूतीन यह dummy को अब आप यह dummy को current माल लेंगे और जो head था वो यह current.next हो जाएगा ठीक है यह head है यह current.next हो जाएगा और हम इस current.next को ही check करते हैं अबने algorithm में तो एक simple सा dummy node से हमारे यह case handle हो जाएगा ठीक है और जब last में आप return करोगे तो for example यह link break हो जाएगा देखो यह dummy है यह six है यह one है यह two है तो यह link break हो जाएगा ठीक है क्योंकि यह six को हम delete कर रहे है और यह dummy का जो next होगा one हो जाएगा तो हमारे जो final link list होने वाली है यह dummy जहा हम इने x लिखा है फिर one और two हो जाएगी तो इस बार जो आपको head return करना है वो यह one करना है यह one अपना new head होगा तो जोब आप return करोगे तो dummy.next कर देना ठीक है तो dummy.next पे हमने one को attach कर रखा है तो हमारा जो answer होगा यह one और two हो जाएगा हम इस one को return कर देंगे तो यह हमारी new link list है I hope आप लोगों को इन logic समझ आ गया होगा यह question देखने में easy है बट यह समझाने में मेरे लिए उतना ही मुश्किल था अगर आपको समझ आया तो like करो वीडियो को, channel को subscribe करो जल्दी से code पे jump करते हैं अब एक बार code देख लेते हैं इसका सारे edge case handle हो जाएंगे इसमें और dummy.next के न, dummy को head से link कर दो ताकि dummy को, जो मैंने dummy बनाया था न उसको आपने, यह अपनी link list का जो head है dummy.next इसमें attach कर दिया ताकि dummy हमारे आगे जुड़ जाए और हमने current करके एक और pointer ले लिया क्योंकि dummy को हम change नहीं करना चाते हैं क्योंकि final हमें dummy को return भी करना है last में, तो एक और pointer बना लेते हैं current इसको dummy पे sign कर देते हैं और इसको move करते हैं ताकि dummy का reference हम ना खो जाए ठीक है? तो इस current को और मैंने क्या condition बताई थी? कि current.next null नहीं होना चीए अगला element ही नल है तो आप check क्या कर रहे हो? है ना? तो current.next null नहीं होना चीए और इसमें दो point मैंने बताई थी जैसे कि value 6 है ठीक है? अब यहाँ देखो current.next अगर जो अगला element है जो dummy का अगला element क्या है? 6 है अगर ये value match हो जाती है तो आपको क्या करना है? आपको ये link को delete करना है ठीक है? ये link delete हो जाएगा ये जो link है ये delete हो जाएगा तो इधर भी ये ही कर रहे हैं अगर मैं code में आपको दिखाऊं ये जो line है ये delete ही कर रही है ठीक है? अगर आपका delete नहीं होना है और अगला element आपका 6 नहीं है, तो obviously आप क्या करोगे, इस current pointer को move कर दोगे, ये ही तो discuss हुआ था तो नीचे else में देखो क्या हो रहा है, current is equal to current.next, बहुत ही simple code है, लेकिन logic इसका समझना important है, code लिखना तो बहुत easy है और last में मैंने क्या बताय था जो भी आपका head होगा, नया head बन रहा होगा, वो dummy.next पर होगा ठीक है, तो इसको return कर दो, इसमें कोई भी, हमने extra space use नहीं करिये न, तो इसकी space complexity constant है कुछ pointers use करें है, जैसे कि current, dummy ठीक है, ये pointers है तो ये fix रहेंगे, ये constant रहेंगे, इस से हमारे pointers increase नहीं हो रहे है, ठीक है, तो space complexity constant है, और हम traversal कर रहे हैं, link list का, तो time complexity big of N है तो इस वीडियो में इतना ही फिर मिलते हैं, next वीडियो में किसी नए lead code question के साथ, और अगर आपके interviews चल रहे हैं, तो best of luck and बस अच्छे से देना यही बोलना चाहूँगा मैं, मिलते हैं next video में, bye